हलो दोस्तों कैसे आप लोग आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल सोचल लाइफ में आप देख रहे हैं हमारे स्पेशल सेरी शोनार बंगला और यह है एपिसोड 27 और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बंगलादेश डेल्टा प्लान के बार में दोस्तों यह बं आप देख रहें सोचल लाइफ वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों बंगलादेश दुनिया की लार्जेश डेल्टा कंट्री है लेकिन सवाल यह है कि डेल्टा होता क्या है और यह कैसे बनता है दोस्तों जब रिवर्स फ्लो होते हैं उनी के साथ साथ बहुत से पार्टिक जबनता है और वो रिवर्स दो हिस्सों में डऴर्त होया था कि असको डेलेल्टा करते हैं दोस्तोंぐ्लाइब चैंज चींड डेल्ल राइज हो रहा है और इससे बहुत ही रिस्क है देल्टा लान प Carmen भी ओघड़ाण जैसे की बंगनेश 15 5 मिटर तक दोस्तों बंगलादेश के 14% लाइन एडिया को constantly floods का सामना करना पड़ सकता है और 35 मिलियन से जाधा यानि 3.5 को लोगों से जाधा इससे effect हो सकते हैं उनको relocate करना पड़ सकता है और इस issue को solve करने के लिए government ने बंगलादेश डेल्टा plan 2100 launch किया और इस डेल्टा प्लाइन को successful बनाने के लिए बंगलादेश के साथ World Bank और नेधर लाइन भी जूट चुकी है क्योंकि दोस्तों नेधर लाइन भी एक डेल्टा कर रही है और उन्होंने 50 साल इस पर काम किया है और इस massive challenge को solve करने के लिए बंगलादेश का साथ दे र जाएंगे और यह बंगलादेश के 6 hotspot location पे किये जाएंगे जिसमें coastal area, flood prone area, drought prone area आते हैं और दोस्तों 80 projects में से 65 infrastructure development के projects है और बागी के 15 skill development और management के projects है और इन सभी projects हो बनाने की कीमत 37 billion dollars estimate की गई है और 2030 सक सरकार इस phase 1 को complete करना चाहती है यानि दोस्तों 2020 से government को 3 billion dollars से ज़्या जादा amount देना पड़ेगा इस project को complete करने के लिए जो बहुत ही बड़ी रकाम है और यह बंगलादेश का अब तक का सुबसे costliest project होने के साथ साथ अब तक का सुबसे बड़ा mega project है और बंगलादेश की करोणों की life इससे बदल सकती है दोस्तों यह था एक overview बंगलादेश डि सब्सक्राइब कर लिजए हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद थांक्यों